नमस्कार मित्रों, मैं एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर रोहित आनंद। वर्तमान वीडियो में यदि जो चंद्रमा है वो आपके तीसरे भाव में आके विराजमान हो जाते हैं कुंडली के, तो वो आपको क्या प्रभाव देंगे इसके बारे में कुछ जानकारी प्रदान करने जा रहा हूं। तो आप जानिए कि यदि तीसरे भाव में चंद्रमा है तो वह व्यक्ति निश्चित रूप से यशस्वी होता है और प्रसन्न चित्त रहने वाला, भगवान में विश्वास करने वाला, मीठा बोलने वाला, धार्मिक जिसको अपन कहते हैं वह व्यक्ति, और पराक्रम से अपनी स्वयं की मेहनत से धन को प्राप्त करता है। यानी कि जो भी कार्य वह करेगा वो मेहनत करके और अपने स्वयं की जो पुरुषार्थ है उससे प्राप्त करेगा। किसी से दान प्राप्त नहीं होगा, किसी से उसको पैतृक संपत्ति जैसे मिल जाती है या पैतृक व्यवसाय मिल जाता है, ऐसा ना हो करके वो स्वयं का व्यवसाय करेगा या फिर स्वयं ही कोई भी नौकरी करे, उसके अंदर काफी मेहनत करने के पश्चात उसको मन चाही जो सफलता है वो प्राप्त होगी। तो आप सभी ने मुझे सुना, इसके लिए मैं आपका आभार व्यक्त करता हूं। आशा करता हूं ये सभी जानकारी आपको लाभ प्रदान करेगी। नमस्कार।